हे एवरीवन, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kantara movie जुड़े Top 10 Amazing Facts के बारे में। हम बात करेंगे कि किस रियल इंसिडेंट से Inspired थी ये फिल्म, कहाँ की गई थी इस फिल्म की शूटिंग और साथ ही बात करेंगे कंबाला और भूताकोला के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। Fact number 1, I hope कि आपने मूवी तो देख ली होगी, पर क्या आपको पता है कि आखिर kantara का मतलब क्या होता है? Kantara एक कन्नड़ा वर्ड है जिसका मीनिंग होता है मिस्टिकल फॉरेस्ट, यानी कि रहस्यमय जंगल। एक ऐसा जंगल जहां पर हर एक कदम पर एक नई मिस्ट्री आपका इंतजार कर रही होती है। फैक्ट नंबर 2, kantara की स्टोरी को लिखा और डायरेक्ट किया है rishab shetty ने। साथ ही rishab shetty ने इस फिल्म में मेन लीड का रोल भी प्ले किया है। rishab shetty स्टार्टिंग से ही एक्टर बनना चाहते थे, लेकिन कोई भी फिल्मी बैकग्राउंड न होने की वजह से उन्हें कोई भी रोल नहीं दे रहा था, जिसके चलते rishab shetty ने स्टार्टिंग में क्लैप बॉय, स्पॉट बॉय और असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम करना स्टार्ट किया, जिसके बाद rishab shetty को बहुत से टीवी शोज पर छोटे मोटे रोल करने का मौका मिला। अगर उनके मूवीज में काम करने की बात करें तो rishab shetty पहली बार तुगलक मूवी में एक मेजर रोल में नजर आए। इसके बाद rishab shetty ने लूसी और उलिदबारू कंडंते जैसी मूवीज में छोटे-छोटे रोल प्ले किए, जिसके बाद 2016 में रिकी मूवी से rishab shetty ने अपना डायरेक्शनल डेब्यू किया। फैक्ट नंबर 3, rishab shetty को इस फिल्म का आइडिया सेकंड लॉकडाउन के दौरान आया था। rishab shetty सेकंड लॉकडाउन के दौरान अपने एक दोस्त की बर्थडे पार्टी पर गए थे। पार्टी में rishab shetty अपने दोस्तों से ऐसे ही बात कर रहे थे कि अब ये लॉकडाउन तो बहुत ज्यादा चलने वाला है, तो अब उन्हें फिल्में छोड़कर खेती-बाड़ी करना चाहिए। rishab shetty कह रहे थे कि उनके गांव में उनके पास एक जमीन है जहां वो अलग-अलग वैरायटी के चावल उगाने वाले हैं। ये बात सुनकर उनके दोस्त के कजन ने उनको बताया कि कैसे एक अलग वैरायटी के चावल उगाने के चलते उसके पिता को जेल हो गई थी। कजन ने बताया कि एक बार उन्होंने अपने गांव में एक अलग वैरायटी के चावल उगाए थे, जिसे कि एक जंगली सुअर ने तबाह कर दिया। जिसके बाद गांव के एक आदमी ने उसके पिता को सजेस्ट किया कि उसके पास एक लाइसेंस गन है और वो उस गन से जंगली सुअर का शिकार कर सकते हैं, जिसके लिए उसके पिता तैयार भी हो गए। पर किसी ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में कंप्लेन कर दिया कि वो लोग अनऑफिशियल रूप से जानवरों को शिकार कर रहे हैं, जिसके बाद पुलिस ने उसके पिता को गन के साथ गिरफ्तार कर लिया। अब जब भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कोई भी गन को जब्त करते हैं तो उनका एक प्रोटोकॉल होता है कि उन्हें पहले उस गन को अनलोड करना होता है। तो फॉरेस्ट ऑफिसर उस गन को अनलोड कर रहा था, लेकिन गन बहुत पुरानी थी, जिसके चलते गन बैकफायर हो गई और ऑफिसर की आंख में बुरी तरह चोट लग गई। जिसके बाद फॉरेस्ट ऑफिसर ने उसके पिता से बदला लेने के लिए उसके पिता पर बहुत से केस लगाकर उन्हें जेल पर डाल दिया। इस स्टोरी को सुनने के बाद rishab shetty को kantara movie का बेसिक आइडिया आया और जिसके बाद इसी स्टोरी पर अपने ट्रेडिशन और कल्चर को मिलाकर rishab shetty ने kantara movie की पूरी स्क्रिप्ट को लिखा। फैक्ट नंबर 4, इस फिल्म में सप्तमी गौड़ा ने शिवा के लव इंटरेस्ट का रोल प्ले किया है, जहां ये फिल्म सप्तमी गौड़ा की दूसरी फिल्म है। सप्तमी गौड़ा ने अपना डेब्यू 2020 में आई फिल्म पॉपकॉर्न मंकी टाइगर से किया था, जिसके लिए उन्हें बेस्ट डेब्यूट एक्ट्रेसेस का अवार्ड भी मिला था।
Rishab Shetty जब kantara movie के लिए एक्ट्रेसेस को ढूंढ रहे थे तब rishab shetty ने इंस्टाग्राम पर सप्तमी की एक वीडियो को देखा था, जिसके बाद rishab shetty को पॉपकॉर्न मंकी टाइगर फिल्म में सप्तमी गौड़ा की परफॉर्मेंस याद आई, जिसके बाद उन्हें ऑडिशंस पर बुलाया गया और ऑडिशंस देने के बाद सप्तमी गौड़ा को इस रोल के लिए फाइनल कर लिया गया। सप्तमी गौड़ा ने इस रोल के लिए 2 महीनों की वर्कशॉप भी ली है। Fact number 5, Kantara movie की पूरी शूटिंग रियल लोकेशंस पर की गई है। शूटिंग लोकेशंस की बात करें तो फिल्म की शूटिंग rishab shetty के ही गांव करदी में की गई है। फिल्म में दिखाए गए जंगलों के सीन को करदी के जंगलों में शूट किया गया है। वहीं फिल्म में दिखाए गए गांव के लिए एक पूरा रियलिस्टिक सेट को बनाकर तैयार किया गया था, जहां इस पूरे गांव के सेट को बनाने में लगभग 6 महीनों का टाइम लगा था। बहुत बार तो ज्यादा बारिश के चलते फिल्म का सेट डिस्ट्रॉय भी हुआ, जिसके कारण इस सेट को 2 से 3 बार रिक्रिएट भी करना पड़ा था। इस फिल्म की शूटिंग अगस्त 2021 में स्टार्ट की गई थी और फिल्म की शूटिंग पूरे 96 दिनों तक चली थी। फैक्ट नंबर 6, इस फिल्म में हमें बहुत से एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलते हैं, जहां फिल्म में दिखाए गए सभी एक्शन सीक्वेंसेस को rishab shetty ने बिना किसी बॉडी डबल के खुद ही परफॉर्म किया है। इन एक्शन सीक्वेंस में कंबाला रेस सीक्वेंस भी शामिल है। अगर आपको नहीं पता है तो आपको बता दूं कि कंबाला कोस्टल कर्नाटक में होने वाली एक एनुअल बफेलो रेस है। इस रेस में राइडर अपनी बफेलो के साथ एक कीचड़ से भरे रेस ट्रैक पर भागता है। इस रेस को हर साल नवंबर से मार्च के बीच में करवाया जाता है और ऑब्वियसली जीतने वाले को बहुत से गिफ्ट्स मिलते हैं। स्टार्टिंग में kantara फिल्म की स्क्रिप्ट पर कंबाला का सीक्वेंस नहीं था, पर शूटिंग के दौरान rishab shetty को इस सीक्वेंस को इंक्लूड करने का आइडिया आया। Kantara फिल्म में इस कंबाला सीक्वेंस को दिखाने के लिए सेट पर एक रियल कंबाला रेस ट्रैक को बनाकर तैयार किया गया था। इसके अलावा कंबाला को परफॉर्म करने के लिए rishab shetty ने कंबाला की ट्रेनिंग भी ली थी। इस सिंगल सीक्वेंस को शूट करने के लिए rishab shetty ने बैक टू बैक 30 से 35 कंबाला राउंड को परफॉर्म किया था। Fact number 7, Kantara movie की बात करें और भूतकोला की बात ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। भूतकोला साउथ कन्नड़ा में फॉलो किया जाने वाला एक रिचुअल डांस परफॉर्मेंस है। मेनली भूतकोला रिचुअल कर्नाटक के तुलुनाडु इलाके में बहुत ज्यादा प्रचलित है। कर्नाटक के कोस्टल रीजन में अलग अलग देवा की पूजा की जाती है, जैसे कि हमें kantara movie में पंजुर्ली और गुलिगा देवा देखने को मिलते हैं। वहाँ पर लोग इन देवा की बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो इन देवा से डरते भी हैं। ऐसा माना जाता है कि देवा उनकी रक्षा करते हैं, पर अगर उन्हें गुस्सा आ जाए तो वो संहार भी करते हैं। देवा की पूजा भूत स्थान में की जाती है, जहाँ पूजा के दिन सबसे पहले देव नर्तक तेल में नहाकर देवा का आशीर्वाद लेते हैं और फिर देवा की तरह तैयार होकर इस रिचुअल को परफॉर्म करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस रिचुअल के दौरान देवा खुद नर्तक के अंदर आ जाते हैं और वो लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। साउथ कन्नड़ा में इस रिचुअल को बहुत ज्यादा माना जाता है। अगर kantara movie की बात करें तो इस फिल्म में भूतकोला को परफॉर्म करने के लिए rishab shetty ने भूतकोला में परफॉर्म किए जाने वाले हर एक रिचुअल को फॉलो किया था, ताकि वहां के लोगों की आस्था को कोई भी ठेस न पहुंचे। यहाँ तक कि फिल्म में भूतकोला को परफॉर्म करने के लिए rishab shetty ने 5 दिनों का व्रत भी रखा था, जिसमें उन्होंने सिर्फ नारियल पानी पिया था। इसके अलावा फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होने से पहले rishab shetty और फिल्म के बाकी एक्टर्स ने नॉनवेज खाना भी बंद कर दिया था।
Fact number eight, Kantara movie को ऑडियंस से बहुत ज्यादा प्यार मिला है। साथ ही इस फिल्म का इम्पैक्ट गवर्नमेंट में भी देखने को मिला है। इस फिल्म को देखने के बाद कर्नाटका गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि 60 साल से ज्यादा उम्र वाले जितने भी देव नर्तक हैं उन्हें दो हजार रुपए का मासिक भत्ता दिया जाएगा। Fact number nine, Kantara movie audience को कितनी ज्यादा पसंद आई इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि Kantara movie Ramayana the legend of Prince Rama, Rocketry, KGF और जय भीम जैसी मूवीज को पीछे छोड़कर आईएमडीबी पर इंडियन सिनेमा की मोस्ट रेटेड मूवी बन गई है। इसके अलावा kantara movie को बुक माई शो पर भी 99% की रेटिंग मिली हुई है, जहां इस मूवी को 60,000 से भी ज्यादा रिव्यूज मिले हैं और ये पहली बार है जब बुक माई शो पर किसी मूवी को 99% की रेटिंग मिली है। अब ये देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि फ्यूचर में इस रिकॉर्ड को कौन तोड़ता है। वैसे आपको kantara movie कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। Fact number 10, Kantara movie को 30 सितंबर 2022 में रिलीज किया गया था, जहां मूवी को पहले सिर्फ कन्नड़ा में ही रिलीज किया गया था। kantara movie के कन्नड़ा वर्जन के सक्सेसफुल होने के बाद और ऑडियंस के बीच मूवी की डिमांड को देखते हुए बाद में kantara movie को हिंदी और दूसरी लैंग्वेजेस में डब कर कर रिलीज किया गया, जहां फिल्म के हिंदी वर्जन को 14 अक्टूबर 2022 में रिलीज किया गया। बात करें kantara movie के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो kantara movie को 16 करोड़ के बजट में बनाकर तैयार किया गया है और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर वर्ल्ड वाइड 260 करोड़ से भी ज्यादा का कलेक्शन कर चुकी है और ये मूवी केजीएफ चैप्टर 1 को पीछे छोड़कर second highest grosser Kannada movie बन गई है। अगर आपको नहीं पता है तो आपको बता दूं कि highest grosser Kannada movie KGF chapter 2 है, जिसने वर्ल्ड वाइड 1200 करोड़ का बिजनेस किया था। तो ये थे kantara movie जुड़े कुछ अमेजिंग फैक्ट। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप फ्यूचर में भी ऐसी अमेजिंग वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।